राधे राधे एवरीवन, आप देख रहे हैं serial siyapaa, जहां पे हम देते हैं आपको आप ही के फेवरेट शोज़ की इंटरेस्टिंग अपडेट। aaj raat के radha Krishna के एपिसोड की शुरुआत होती है राधा रानी के साथ, जो कि समाधि लेने के लिए अपना मन बना चुकी होती हैं। राधा रानी अपना देह त्यागने से पहले एक बार आंखें बंद करके Krishna के बारे में सोचती हैं और कहती हैं कि Krishna, मैं अपना देह त्यागने से पूर्व एक अंतिम बार हमारी सारी सुखद स्मृतियाँ याद करूँगी और उसके बाद अपना मैं देह त्याग दूंगी। और यहाँ पर देखते ही देखते radha जैसे ही नेत्र बंद करती हैं, वहाँ radha के चारों तरफ आग लगना शुरू हो जाती है। यहाँ पर श्री Krishna भी दिखाया जाता है कि युद्ध भूमि में अपने सारे शस्त्र को त्याग देते हैं और ये देख कर के सबको बहुत ज़्यादा शौक लगता है। यहाँ पर सभी लोग Krishna से ऐसा करने का वजह पूछते हैं, तभी Krishna कहते हैं, हर युद्ध में सदैव radha मेरे साथ रही है, उसकी शक्ति मेरे साथ रही है, लेकिन इस बार ना तो radha है और ना ही उसकी शक्तियाँ, इसलिए मैं आप सब की तरफ से युद्ध नहीं कर सकता। मैं सिर्फ रक्षक के तौर पर आपका नेतृत्व कर सकता हूँ, आपके साथ रह सकता हूँ, लेकिन मैं आक्रमण नहीं कर सकता। ये सब कुछ देखकर shalv बहुत ही ज़्यादा क्रोधित होता है और वो shukracharya से कहता है कि ये सब क्या हो रहा है, Krishna अगर युद्ध करेगा ही नहीं तो मैं उस पर वार कैसे करूँगा? मुझे चाहिए कि Krishna मुझसे वार करे, मुझसे युद्ध करे। shukracharya उसे समझाने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि तुम बस जो मैं कह रहा हूँ वही करते जाओ, मुझे पूर्ण विश्वास है कि radha इस युद्ध में अवश्य आएगी, क्योंकि radha के पास कोई और कारण रह ही नहीं जाएगा कि वो Krishna के लिए युद्ध में ना आए। इधर दिखाया जाएगा कि राधा रानी Krishna और अपनी खूबसूरत स्मृतियाँ याद कर ही रही होती हैं, तभी श्री Krishna उनके पास आ जाते हैं, जो कि एक माया है। Krishna यहाँ radha को याद दिलाते हैं और कहते हैं कि याद करो radha, ये तुम क्या कर रही हो? तुमने तो वचन लिया था कि तुम्हारी मृत्यु मुझसे पूर्व होगी, लेकिन ये तुम ऐसा कर रही हो जिसकी वजह से मुझे भी तुम्हारे साथ नर्क लोक में आना होगा। और वैसे भी तुम इस तरह से देह नहीं त्याग सकती, क्योंकि अगर तुमने ऐसा किया तो मुझे भी अपना देह त्यागना होगा। और फिर सोचो तुम्हारे वचन का इस पूरे संसार में हम दोनों के प्रेम का क्या मान रह जाएगा। radha कहती हैं कि नहीं Krishna, ये तो चीटिंग है, मतलब ये तो नाइंसाफ़ी है। मैं तुम्हारे नेत्रों में अपने लिए प्रेम नहीं देखना चाहती अब, और ना ही मैं तुम्हारी मृत्यु का कारण बनना चाहती हूँ। ये कैसे दुविधा में डाल दिया तुमने मुझे Krishna. तभी श्री Krishna कहते हैं कि जो भी है radha, नियति को अभी ये मंजूर नहीं है कि तुम अपने प्राण त्यागो, और ना ही ऐसा करना उचित होगा। और राधा रानी बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो जाती हैं और धीरे धीरे उनके चारों तरफ लगी आग भी बुझने लगती है और जैसे ही वो नेत्र बंद करती हैं श्री Krishna भी वहाँ से गायब हो जाते हैं। तभी राधा रानी के कानों में कुछ आवाज़ें पड़ती हैं कि ऋषिवर कुछ बात कर रहे हैं आपस में कुछ।
और वो कह रही हैं कि Krishna ने भी युद्ध भूमि में अपने सारे अस्त्र त्याग दिए हैं, अब तो Shalv उनकी मृत्यु करना निश्चित रूप से मन ही लेगा। यहाँ पर radha ये सुनकर बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा गुस्से में भी आ जाती हैं। और यहाँ दिखाया जाएगा कि वो जो गुरु होते हैं जो radha को इस बात की इन्फॉर्मेशन देते हैं कि Krishna ने युद्ध भूमि में अस्त्र त्याग दिए हैं, वो कोई और नहीं बल्कि shukracharya होते हैं, जो कि छल से radha को युद्ध में लाने के लिए, मनाने के लिए आए हैं। लेकिन radha स्वयं से बातचीत करते हुए नजर आती हैं और कहती हैं कि चाहे जो हो जाए, चाहे Krishna युद्ध भूमि में लड़े या अपने अस्त्र का त्याग करे, लेकिन मैं युद्ध भूमि में नहीं जाऊंगी। इधर शाम बलराम दाऊ निषाद कहते हैं तो काका श्री आप radha माँ को क्यों नहीं बुला लेते, आप उनसे कहिए कि वो आपके युद्ध में सहयोग करें, साथ दें। यहाँ पर Krishna कहते हैं कि radha युद्ध भूमि में आएगी, अवश्य आएगी, लेकिन वो हमारे में किसी से भी बुलाने से नहीं आएगी, वो आएगी तो सिर्फ छल अस्त्र के बुलाने से। यहाँ पर बलराम दाऊ और सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं Krishna की बातें सुनकर। यहाँ पर जो Shalv होता है वो स्वयं आता है radha को ऐसे मैनिपुलेट करके युद्ध में ले जाने के लिए, और वो Krishna के साथ में क्या कुछ करने वाला है, उनका हाल कैसे बुरा करेगा, वो सब कुछ एक एक करके radha के सामने वर्णन करना शुरू करता है, जिसे सुनकर radha को बेइंतहा क्रोध आ जाता है। radha कहती हैं चाहे जो हो जाए, ये युद्ध मेरा नहीं है, मैं युद्ध भूमि में कदापि नहीं आऊँगी, फिर चाहे Krishna कुछ भी करे तुम्हारे साथ या तुम Krishna के साथ कुछ भी करो। ये सोच करके यहाँ पर जो Shalv है थोड़ा सा अपसेट हो जाएगा और कहेगा कि ठीक है radha, तुम बाद में मुझसे मत कहना कि मैंने तुम्हें कुछ बताया नहीं, और तुम अगर नहीं आना चाहती तो ना सही, लेकिन मैं तो Krishna का हाल ऐसा करूंगा कि वो विवश हो जाएगा अपने प्राण त्यागने के लिए। radha यहाँ पर इतनी ज़्यादा अपसेट होती हैं कि वो सोचती हैं कि आखिर मैं युद्ध भूमि में जाना नहीं चाहती और ना ही मैं जाऊँगी, लेकिन हाँ मैं Shalv की रणनीति तो जान ही सकती हूँ कि आखिर वो ऐसा क्या करने वाला है जिससे Krishna को हानि पहुंचेगी, और वो Shalv का पीछा करने का मन बनाती हैं। वो देखती हैं कि Shalv सीधा devki माँ के पास जा रहा है और उनका अपहरण करने का प्रयास कर रहा है। radha सब कुछ देखती रहती हैं और जब Shalv devki माँ का अपहरण बना करता है और उन्हें बंदी बना लेता है, तब radha रानी निकलकर सामने आती हैं और कहती हैं कि ये क्या कर रहे हो Shalv, छोड़ दो devki माँ को, यदि Krishna को पता चल गया तो तुम्हारे सहस्त्र टुकड़े करेगा और तुम्हें अपना बोध भी नहीं रहेगा कि तुम्हारा शरीर कब इस धरती से अलग हो गया। यहाँ पर Shalv भी काफ़ी ज़्यादा बातें करता है कि तुम्हारा Krishna ऐसा है, तुम्हारा Krishna वैसा है, मैं देख लूँगा Krishna को, लेकिन वो devki माता को बंदी बनाने से आज़ाद नहीं करता। और यहाँ पर Krishna के बारे में बात करते हुए radha कहती हैं कि चाहे Krishna युद्ध भूमि में सारे शस्त्र त्याग चुका हो, लेकिन जब वो अपनी माता को इस स्थिति में देखेगा तो वो तुम्हारे साथ युद्ध अवश्य करेगा। युद्ध भूमि में मैं चलूं या ना चलूं, लेकिन Krishna अपनी माता का ये हाल ऐसे नहीं होने देगा। इधर दिखाया जाएगा कि युद्ध भूमि में काफ़ी ज़्यादा परेशानियों से गुजर रहा है सबका टाइम, और यहाँ पर श्री Krishna कहते हैं कि चाहे जो हो जाए मैं अस्त्र नहीं उठा सकता, यदि रणभूमि में मेरे प्राण क्यों ना चले जाएं, लेकिन मैं अस्त्र नहीं उठा पाऊंगा बलराम दाऊ। तभी Shalv आता है युद्ध भूमि में और वो दिखाता है कि कैसे devki माँ का उसने अपहरण कर लिया है, जिसे देखकर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा शौक में आ जाते हैं और श्री Krishna के तो नेत्रों से अश्रु बहने लगते हैं अपनी माता को इतनी ज़्यादा तपस्या में देखकर। और यही हो जाएगा aaj raat के एपिसोड का एंड, जिसके बाद अब देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि श्री Krishna जब अपनी माता को इतनी घटिया स्थिति में देखेंगे तब क्या वो युद्ध करेंगे, क्या वो Shalv के पसीने छुड़ा करके उसको मृत्यु दंड देंगे, या फिर इस बार radha रानी नहीं आएंगी श्री Krishna की मदद करने के लिए। सारे सवाल का जवाब लेने के लिए आपको करना होगा थोड़ा सा इंतज़ार, लेकिन एक बात तो तय है, radha Krishna कभी अलग नहीं है, इसलिए हमें तो ऐसा लगता है कि radha रानी युद्ध भूमि में ज़रूर आएंगी और अपने Krishna की शक्ति बनकर इस युद्ध में सारे लोगों को विजय करवाएंगी और Shalv और shukracharya को धूल चटाएंगी। बहरहाल आपको क्या लगता है, अपनी अपनी राय कमेंट ज़रूर करें। साथ ही इस वीडियो को लाइक शेयर करके हमारे चैनल serial siyapaa को सब्सक्राइब करना ना भूलें।